Dosto, ab Indian Railways ने तो kamal ही करके दिखा दिया है। 15 August को जब पूरी दुनिया India के Independence day को celebraate कर रही थी, उस दिन Azadi ke Amrit Mahotsav के तहत Indian Railways के द्वारा छत्तीसगढ़ के कोरबा और नागपुर के राजनांदगांव के बीच 295 लोडेड वैगन्स के साथ 3.5 Km लंबी सुपर वासुकी नामक एक फ्रेट ट्रेन का टेस्ट रन किया गया। साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवेज द्वारा चलाई गई ट्रेन कोरबा से एक बज के पचास मिनट पर रवाना हुई और 267 किलोमीटर की दूरी तय करने में इसे 11 घंटे और 20 मिनट का समय लगा। नेशनल ट्रांसपोर्टर की तरफ से कहा गया, रेलवेज द्वारा चलाई जाने वाली ये अब तक की सबसे लंबी और सबसे भारी मालगाड़ी है। और तो और एक स्टेशन को क्रॉस करने में ट्रेन को लगभग 4 मिनट का समय लगता है। इस फ्रेट ट्रेन की कुछ हाइलाइट्स के बारे में बात करें तो पहली, ये मालगाड़ी 3.5 Km लंबी है। दूसरी, टेस्ट रन के दौरान ट्रेन में 6 लोकोमोटिव्स, 295 वैगन्स और पच्चीस हज़ार नौ सौ बासठ टन का वेट कैरी किया गया, जिससे ये रेलवेज द्वारा चलाई जाने वाली अब तक की सबसे लंबी और सबसे भारी फ्रेट ट्रेन बन गई। तीसरा, 5 रेक्स को सिंगल यूनिट में ट्रांसफॉर्म करके इस ट्रेन को बनाया गया है। चौथा, ऑफिशियल्स के अनुसार सुपर वासुकी में कैरी की गई कोयले की मात्रा 3000 मेगावाट के पावर प्लांट की एक दिन की नीड के लिए पर्याप्त है, जो कि मौजूदा रेलवे रेक की कैपेसिटी का 3 गुना है। मौजूदा रेक्स के द्वारा एक जर्नी में लगभग 9000 टन कोयला ही ले जाया जा सकता है। दोस्तों, इस साल की शुरुआत में कोयले की कमी से देश को सीवर पावर क्राइसिस का सामना करना पड़ा, इसलिए रेलवेज इस अरेंजमेंट को समय-समय पर इस्तेमाल करने की योजना बना रहा है। खासकर पीक डिमांड सीजन में पावर स्टेशंस को फ्यूल शॉर्टेज से बचाने के लिए इसके द्वारा कोल का ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। दोस्तों, Indian Railways द्वारा किए गए इस कारनामे के बारे में आपके क्या विचार हैं, हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं।